हेलो दोस्तों नमस्कार दिलिपलीस को नश्टेवर भरती 2021 एक और रीजन के एड्मीट कार जारी कर दिये गए हैं टोटल 9 राज्ये हैं जिनके एड्मीट कार आचुके हैं तो दोस्तों तलिए फटापट से पूरी अपडेट देखते हैं और आपके सभी के एड्मीट कार कर आएंगे ये जानकार भी आपको मिलेगी दोस्तों दिलिपलीस को नश्टल भरती कि आगर पलपल की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन वाले बटन को ज़रूर कर दीजे और दोस्तों मैं आपको उतादू जर्नल सैंस की जिहां सामाने विग्यान की एक बहुत अच्छी बुक पब्लिस हुई है ये सब जगे आपको मिल जाएगी कि आज पास किसी बुक इस्टोर पर आप जाकर ले सकते हैं अगर बुक से जड़ा और कोई आपके में डाउट हो तो आप इन नमर पर कोल करके पूछ लिजे सभी एकजाम्स की तैयारी के लिए एक ही निचोड है सामाने विग्यान का ठीक है दोस्तों आपर देखिया बात करते हैं अडमिटकार की तो दोस्तों एक और रिजन जिसके अडमिटकार जारे हैं वो है MP Sub Reason जी हां दोस्तों MP Sub Reason के अडमिटकार जारे हैं और इसमें कौन-कौन से स्टेट आते हैं इसमें मद्दे परदेश और 36 गड़ ये दो स्टेट आते हैं ठीक है तो दोस्तों अब तक टोटल 9 राज्यों के यहां पर फोरो में स्टेटर अडमिटकार का लिंक आ गया है आप मारी साइट इस्टेट जोबलाइन.com पर जाओ दिल्लिपलिस के अडमिटकार का लिंक आपको होमपेज पर मिल जाएगा फिर यहां पर आप देखें जहां पर आपको किलिक हेर दिखाई देगा इसका मतलब उसके अडमिटकार आगे हैं देखें दोस्तों जो अन्य स्टेट आपके बच्चे हुए हैं राजस्थान, गुजरात, ठीक है, दिल्ली, हर्यारा इनके अडमिटकार दोस्तों आपके अगले चार दिन के भीतर भीतर आपको देखने को मिल जाएंगे इससे ज्यादा और अब समय नहीं लगने वाला है क्योंकि आप देखें लगातार तीन दिन से हर रोज एक रिजन के अडमिटकार आ रहे हैं तो अगले तीन चार दिन में जो बचे भी रिजन है उनके अडमिटकार भी आपको देखने को मिल जाएंगे और फोरम में स्टेटेस भी आप चेक कर पाएंगे ठीक है आगे भी दोस्तो इसे जोड़ी कोई बचेट है कि किसी भी रिजन के अडमिटकार आएंगे तुरंत आपके लिए वीडियो आजाएगा आप चैलन को सब्सक्राइब के मारे साथ जरूर जोड़ जाएं तैंक्यू जाहें दे वन्दे मात्रम दोस्तो मैं आपको तना चाह sachूँगा मोग टेस्ट फोर दिलिपली सकोने स्टेबल एंड एंससी चीप यो दोस्तो आनेकेडमी के ओपर यहाँ पर दिलिपलिस कोने स्टेबल है और एससी स्टेबल के लिए मोग टेस्ट हो रहा है देखे 20 नवंबर से लेकर 23 नवंबर ते के चलेगा टोटल दो आपके टेस्ट हैं एक दिलिपलिस कोने स्टेबल का और एक SSE CPU का ठीक है 20 नवंबर को SSE CPU का फुल लेंथ मोक टेस्ट होगा सुभे 10 बजे और अगले दिन 20 नवंबर को इसका एनालिसिस होगा इसमें अलग 24 नवंबर को एनालिसिस होगा दिलिपलिस फुल मोक टेस्ट का जिसमें भी आपकी रिजिनिंग, जीके, इंगलिस और मैं थे सभी सब्जेट की अलग-अलग एनालिसिस की कलासेज हैं तो इसका लिंग का आपको डिस्किस में दिया गया है वास जाकर आप इंडोल कर सकते ह और पुरी जानकारे देख सकते हैं